हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। vitamin E को आप सभी भली भांति जानते हैं। इसी vitamin E के दो सब्सटेंस हैं, टोकोट्राइनोल तथा टोकोफेरोल। ये दोनों एक दूसरे से केमिकल रूप से काफ़ी सिमिलर है, थोड़ा बहुत इनमें चेंजेस भी है। जो इसमें टोकोट्राइनोल सब्सटेंस है, इसी की पूरी डिटेल में इसमें वीडियो में जान रहे हैं। यह टोकोट्राइनोल एक नेचुरली प्राकृतिक रूप से मिलने वाला पदार्थ है जो चार प्रकार का होता है। इसमें अल्फा, बीटा, डेल्टा तथा गामा है और इन सभी को हम हमारी जो खाने की वस्तु है उससे प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि rice bran oil, palm fruit, जौ, गेहूं, इनमें ये सभी प्रचुर मात्रा में होता है, तो इनको खाने पर हमें ये मिल जाता है। लेकिन कई बार हमारे शरीर में इसकी बहुत ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है, तो उस समय इनसे वो पूर्ति नहीं हो पाती, इन्हें बहुत ज़्यादा अमाउंट में खाना होता जो पॉसिबल नहीं हो पाता। तो ऐसी स्थिति में इस टोकोट्राइनोल को एज ए सप्लीमेंट कैप्सूल के रूप में दिया जाता है। यह कैप्सूल एक सॉफ्ट जिलेटिन का कैप्सूल होता है। अगर इस कैप्सूल की स्ट्रेंथ की बात करें तो इसमें tocotrienol 50% होता है, जो 200 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में रहता है। साथ ही इस कैप्सूल को जब भी आप मेडिकल स्टोर पर खरीदेंगे तो आपको ब्रांड नेम की आवश्यकता होगी, तो कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम को जान लेते हैं। उसमें सबसे पॉपुलर ब्रांड नेम है tocofil soft gelatin capsule, Coetrie soft gelatin capsule तथा ईजोर्क soft gelatin capsule. यह इसकी कुछ ब्रांड्स मैंने यहाँ पे बताई जो काफ़ी कम है, लेकिन इसकी बहुत कम ही ब्रांड अवेलेबल है, क्योंकि यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ टोकोट्राइनोल सिंगल साल्ट की बात कर रहे हैं। यह सिंगल साल्ट के अलावा कॉम्बिनेशन साल्ट में भी अवेलेबल है। उस समय ये evening primrose oil, vitamin B twelve और अन्य के साथ मिलाया जाता है, तो उसकी ब्रांड अलग हो सकती है। लेकिन जो सिर्फ सिंगल टोकोट्राइनोल है उसकी ब्रांड ये तीन ही है। और इसके अलावा अगर सिंगल साल्ट आप में किसी मिले तो उसको आप खरीद सकते हैं, क्योंकि सबका एक जैसा ही असर होता है। अगर यहाँ पे हम इसके प्राइस की बात करें कितने रुपए में मिल जाता है, तो यह जो कैप्सूल है ब्रांड के अकॉर्डिंग प्राइस रखता है। जो एवरेज प्राइस है प्रति कैप्सूल उसको हम यहाँ पे जान लेते हैं। प्रति कैप्सूल आपको दो रुपये से लगाकर चार रुपये में मिल जाएगा। और इसकी जो पैकेजिंग होती है वो काफ़ी अलग अलग होती है। किसी कंपनी द्वारा दस कैप्सूल की स्ट्रिप निकाली जाती है, कोई पंद्रह कैप्सूल की स्ट्रिप निकालते हैं, कोई बोतल पैकिंग में निकालते हैं जिसमें तीस कैप्सूल हो सकते हैं, साठ कैप्सूल हो सकते हैं। उन सभी बोटल्स की अलग अलग प्राइस हो सकती है, लेकिन जो एवरेज कैप्सूल की प्राइस है वो दो रुपये से चार रुपये ही होगी। अब वीडियो में आगे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि एक एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी तथा एंटी फाइब्रोलाइटिक प्रॉपर्टी रखने वाला एक दवा है, जिसका प्रयोग हमारे टिश्यूज में सूजन को ठीक करने के लिए, सेल्स को हेल्दी रखने के लिए लिया जाता है। कुछ बीमारियां जैसे कि non alcoholic fatty liver disease, यह एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति अल्कोहल का सेवन नहीं करता, यह अल्कोहल का सेवन बहुत ही कम मात्रा में करता है, फिर भी उसके लीवर में फैट जमा हो जाता है, सूजन आ जाती है, लीवर फैटी हो जाता है, तो उस समय इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई व्यक्ति है जिसको फ्रैक्चर हो गया हो, हड्डी में क्रैक हो गया हो, तो उस हड्डी के फ्रैक्चर को जल्दी रिपेयर करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। यह कैप्सूल वुंड हीलिंग में भी अच्छी हेल्प करता है। अगर किसी को घाव हो गया, कोई इंजरी हो गई, तब भी इसे सपोर्टिव medicine के रूप में दिया जाता है।
इस कैप्सूल का प्रयोग जो व्यक्ति कैंसर से पीड़ित है, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर हो तो उसमें दिया जाता है, और अदर जो कैंसर है पुरुष महिला उनमें भी इसका प्रयोग लिया जाता है। एक मिनट रुको, वीडियो अच्छा लग रहा है, जानकारी भी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, ऐसी ही जानकारी आपको और भी मिलती रहेगी। इस tocotrienol कैप्सूल को मस्तिष्क से जुड़ी हुई समस्याओं के लिए भी प्रयोग लिया जाता है, मस्तिष्क को हेल्दी रखने के लिए प्रयोग लिया जाता है। एक बीमारी है जिसका नाम है अल्जाइमर डिजीज, इसमें इसे दिया जाता है। साथ ही इसका प्रयोग उस समय भी लिया जाता है जब किसी व्यक्ति को स्किन को हेल्दी दिखाना हो, स्किन को ग्लो करना हो, साथ ही उसे एंटी एजिंग के रूप में प्रयोग लेना हो। मतलब व्यक्ति बूढ़ा होते जा रहा है, उसकी स्किन ओल्ड हो रही हो, लेकिन वो स्किन को नहीं रखना चाह रहा हो, यंग रहा रखना चाह रहा हो, तब भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। यदि किसी व्यक्ति को बालों में बालों को उड़ने की समस्या हो रही है, जिसे हम एलोपेशिया अरेटा कहते हैं, और यह एक प्रकार की समस्या जिसमें गोल पेचेस में व्यक्ति के बाल उड़ने लगते हैं, धीरे धीरे पूरे बाल उड़ जाते हैं, तो इसके ट्रीटमेंट में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। कोई महिला है जिसको मीनोपोज की स्थिति आ गई हो, मीनोपोज वह स्थिति जब महिला का जो पीरियड से आना बंद हो जाते हैं, लगभग 45 से 50 की उम्र के बीच में होते हैं, उसके बाद में जो जो समस्या महिला को होती है उसमें एज ए सपोर्टिव medicine इसका प्रयोग लिया जाता है। इस कैप्सूल का प्रयोग जो डायबिटिक मरीज है उनमें भी किया जाता है, स्पेशली उस समय जब डायबिटिक नेफ्रोपैथी किसी व्यक्ति को हो जाए, किडनी से जुड़ी हुई कोई समस्या हो जाए, किडनी डैमेज हो जाए, तो इसे दिया जाता है। और इसका जो प्रमुख यूज़ है वो लिया जाता है हाई कोलेस्ट्रॉल को लो करने के लिए। जब किसी व्यक्ति का कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो उसको नॉर्मल तक लाने के लिए या लो करने के लिए। इसके अलावा जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है, हार्ट से जुड़ी हुई बीमारी जैसे स्ट्रोक, हार्ट अटैक, इसके रिस्क को कम करने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और एक और बड़ी बीमारी है जो अनुवांशिक बीमारी है जिसका नाम है डिसऑटोमेनिया डिजीज। इस बीमारी में व्यक्ति के जो ब्लड सेल है इसमें प्रोटीन की मात्रा बढ़ने लग जाती है, और जैसा हमने जाना था अनुवांशिक बीमारी पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है, तो इसमें भी सपोर्टिव medicine के रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो यहाँ पे लगभग 10 से 12 प्रकार के यूजेस हमने जाने थे। इन सभी बीमारियों में एज ए सपोर्टिव medicine किसी में मेन रोल के रूप में प्रयोग लिया जाता है। हालांकि किसी प्रकार का क्लिनिकल एविडेंस अवेलेबल नहीं है कि इसमें प्रयोग लिया जाना चाहिए, लेकिन डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर प्रयोग लेते हैं, अच्छा रिजल्ट उनको मिलता है। तो इस प्रकार से इसकी यूज रहे। अब वीडियो में आगे जान लेते हैं इस कैप्सूल को किस प्रकार से लिया जाना चाहिए। तो यह जो कैप्सूल है 200 मिलीग्राम टोकोट्राइफेरॉल का कैप्सूल होता है। इसे एक कैप्सूल सुबह तथा एक कैप्सूल शाम को लेना होता है, मतलब दिन में दो कैप्सूल लेना है और इसको खाने के बाद में लेना है। और यह सुबह शाम जब आप कैप्सूल लेते हैं तो 4 महीने 5 महीने इससे भी ज़्यादा आपकी आवश्यकता अनुसार आपको डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। और अगर आप यह कैप्सूल दिन में 3 बार ले रहे हो, मतलब 600 मिलीग्राम tocotrienol डेली ले रहे हो, तो उस समय आपको मैक्सिमम 3 महीने के लिए लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। इसकी मैक्सिमम डोज होती है। और अगर बीडी ले रहे हो, सुबह शाम ले रहे हो, तो लंबा इसको दिया जा सकता है। अगर प्रेगनेंसी की बात करें तो हालांकि विटामिन का कैप्सूल किसी प्रकार की समस्या नहीं करता, लेकिन डॉक्टर की सलाह के बगैर इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। साथ जो ओल्ड एज पेशेंट है उनमें इसका प्रयोग लिया जा सकता है। अब जान लेते हैं इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं।
जैसा कि यह एक विटामिन का कैप्सूल है, इसका ज़्यादातर साइड इफेक्ट नहीं देखा गया। फिर भी यदि किसी को साइड इफेक्ट हो तो उसमें एब्डोमिनल क्रैम्प होना या एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होना, इस तरह का समस्या हो सकती है, नोजिया हो सकती है, किसी किसी को डायरिया हो सकती है। ये भी बहुत रेयर चांसेस में। यदि ये हो या इसके अलावा कोई दूसरे प्रॉब्लम आपको हो तो इस कैप्सूल के लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी टोकोट्राइफेरोल कैप्सूल के बारे में, जिसके लिए आपने मुझे कमेंट किया था। ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्या आपकी क्वारी पूरी हुई है, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और भी किसी दवा के बारे में आप वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करें। आप थे अपने दोस्त मोहित आदेश के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine uses.